Good morning friends, welcome to koundal views YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं CSIR National Institute for Interdisciplinary Science and Technology की तरफ से निकाली गई रिक्रूटमेंट के फॉर्म फिलअप के बारे में। National Institute for Interdisciplinary Science and Technology की तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकाली गई थी उसका आपको फॉर्म कैसे फिलअप करना है सारा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करने हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेना है, W W W dot N I I S T dot R E S dot in open कर लेना है। उसके बाद में आप डायरेक्टली यहाँ पे देखोगे तीन चार आपको ऑप्शन नजर आएंगे, कैरियर का ऑप्शन, न्यूज़ का, टेम्परेरी पोजीशन का, अबाउट, एकेडमिक एंड कॉन्टैक्टर्स का। आपको डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करना है कैरियर ऑप्शन पे। जब आप कैरियर ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें आपको यहाँ पे तीन पोजीशन दी गई हैं, permanent position, temporary and selection result का। उसके बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है परमानेंट पोजीशन पे। जब आप परमानेंट पोजीशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पे दी गई है रिक्रूटमेंट, आप यहाँ पे देख सकते हैं recruitment to the post of junior secretariat assistant and security assistant की यहाँ पे दी गई है advertisement zero one oblique two thousand twenty one, जिसके लिए आपको फॉर्म फिलअप करना है। वो आपका एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे दिए गया है जिसका कि पोस्टेड डेट है वो आपका सितंबर सिक्स टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का है। इस पे अगर आप यहाँ पे मोर पे क्लिक करोगे तो मोर पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें आपको यहाँ पे दिया गया है click here for apply to the post of junior secretariat assistant and security assistant. इस पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसी विंडो ओपन होगी जिसमें आपका डिटेल एडवर्टाइजमेंट दिया गया है एंड यहाँ पे आपको लिखा गया है click here to apply online. यहाँ से आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। जब आप अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें आपको सबसे पहले टेंथ का नेम आपको यहाँ पे डालना है, जो भी आपके सर्टिफिकेट पे होगा। मैं यहाँ पे नेम डाल देता हूँ अजय। उसके बाद में आपका यहाँ पे चेंज ऑफ नेम, अगर आपने टेंथ के बाद में या पहले कभी नेम चेंज करवाया है तो आपको यहाँ पे येस सेलेक्ट कर लेना है, और अगर करवाया है येस सेलेक्ट करोगे उसके बाद में आपका यहाँ पे नेम जो है वो डाल देना है। उसके बाद अगर नहीं करवाया है तो आप यहाँ पे नो क्लिक करोगे। नो क्लिक करने के बाद में ये ऑप्शन आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं, ईमेल आईडी आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। ईमेल डालने के बाद में आपको यहाँ पर जो है वो पासवर्ड डालना है। आप यहाँ पे न्यू पासवर्ड क्रिएट करोगे, जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट करना है वो आपको यहाँ पे रीटाइप कर देना है। मैंने यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लिया है। उसके बाद में यहाँ पे रजिस्टर कर देना है। अगर आप यहाँ पे रजिस्टर कर दोगे तो यहाँ पर आपको मैसेज आ जाएगा you have been successfully registered. उसके बाद में आपको जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन मेनू पे आपको जाना है। मेन मेनू में जाने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस भी कैंडिडेट ने रजिस्टर्ड कर लिया है वो अपना यहाँ पर ईमेल एड्रेस डालेगा एंड अपना पासवर्ड डालेगा। मैं ईमेल एड्रेस पासवर्ड डालने के बाद में आपको यहाँ पे बताता हूँ आगे आपको क्या करना है।
मैंने यहाँ पर ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद में आपको यहाँ पे लॉगिन कर देना है। और जब भी आप यहाँ पे लॉगिन करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं application has been already submitted from this login. तो यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो गई है। उसके अलावा यहाँ पर अप्लाई न्यू पे आपको क्लिक करना है। और जब भी आप यहाँ पे अप्लाई न्यू पे क्लिक करोगे आपके सामने जो वो एक यहाँ पे फॉर्म ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पर आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर आ गया है। उसके बाद में सिलेक्ट पोस्ट का आपका आएगा। यहाँ पे जिस भी पोस्ट कोड के लिए आपने अप्लाई करना है यहाँ पे पोस्ट कोड आपको दिए गए हैं, आप इनका ऑफिशियल नोटिस देख सकते हैं। वहाँ पर पोस्ट वाइज आपको पोस्ट कोड दिए गए हैं। आपको मान लीजिए यहाँ पे 82101 के लिए अप्लाई करना है तो वहाँ पे आप सिलेक्ट कर लोगे। उसके अलावा यहाँ पे आपका चेंज नेम है तो आप यहाँ पे डाल दोगे, अगर नहीं है तो आप रहने दोगे। उसके बाद में आपका फादर नेम यहाँ पे रहेगा, फादर नेम आपको यहाँ पे डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डालनी है। उसके बाद में आपका यहाँ पे जो एज रहेगा वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है, आपकी एज क्या थी। उसके अलावा बाद में आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, अगर मेल है तो मेल सेलेक्ट करना है, फीमेल है तो फीमेल आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिटीजनशिप जो रहेगी आपकी वो आपने यहाँ पे इंडियन रख देनी है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे मटेरियल स्टेटस की, अगर आप मैरिड हैं तो मैरिड करना है, अनमेरिड है तो अनमेरिड पे सिलेक्ट कर लेना है। रिलीजन की बात करें तो यहाँ पे रिलीजन आपको फिलअप कर लेना है, जो भी आपका रिलीजन है, हिंदू है तो हिंदू करोगे, मुस्लिम है तो मुस्लिम करोगे। उसके अलावा यहाँ पे जैन है तो जैन यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। उसके अलावा बात करें यहाँ पे कैटेगरी की, जो भी आपकी कैटेगरी है अनरिजर्व में, ओबीसी में, एससी एसटी में, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। ये सारी चीज़ें सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे एक्स सर्विसमैन का अगर आपने यहाँ पे फॉर्म फिलअप करना है, एक्स सर्विसमैन से कर रहे हो तो यहाँ पे एक्स सर्विसमैन का सिलेक्ट कर लेना है। एंड आपका जो भी CSIR एम्प्लॉय है अगर आप, तो यहाँ पे यस करना है, अगर नहीं है तो नो आपको यहाँ पे कर देना है। उसके अलावा बात करें पर्सन विद डिसेबिलिटी वाले यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं यस का, और उनका यहाँ पे जो वो आपका क्लेम फॉर एज रिलैक्सेशन का, तो यहाँ पर उसको सिलेक्ट कर लेना है, अगर नहीं है तो रहने देना है। उसके अलावा बात करें तो यहाँ पे जो सेकंड रहेगा उसमें आपको एड्रेस अपना फिलअप करना है। एड्रेस टू आपका यहाँ पे रहेगा, जो भी आपका एड्रेस रहेगा वो आपको एड्रेस कर लेना है फिलअप। तीन यहाँ पे आपको लाइन दी गई है, इसमें आपका एड्रेस फिलअप हो जाएगा। जो भी आप सिटी से अप्लाई कर रहे हैं आपको सिटी यहाँ पे मेंशन कर देनी है। स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं तो उसका स्टेट का आपको नाम यहाँ पे डाल देना है। उसके अलावा बात करें पिन कोड, तो आपको अपना पिन कोड डालना है, जो भी आपका पिन कोड रहेगा वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डालना है एंड मोबाइल नंबर डालने के बाद में जो भी आपका मोबाइल नंबर डलेगा वो आपका वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस पे क्लिक करना है। अगर आपका यहाँ पे सेम एज एड्रेस है, ऊपर वाला सेम रहेगा तो आपको सेम एज एबव कर देना है एंड अगर आपका चेंज है तो यहाँ पर आपको जो वो दूसरा एड्रेस डाल देना है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स की, तो यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स जो आपकी रहेगी, जब भी आपको फॉर्म को अप्लाई करना है उससे पहले आपको उनको पेमेंट दे देनी है। और पेमेंट का मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, इन्होंने अपना अकाउंट नंबर दिया है, वहाँ पे आपको जो वो पेमेंट डालनी है। और जब आप ऑनलाइन अप्लाई करोगे पेमेंट के लिए, ऑनलाइन पेमेंट डालोगे, वहाँ पे आपका रेमिट अकाउंट नंबर भी रहेगा, ट्रांसफर बैंक रहेगा, किस बैंक में ट्रांसफर की है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे रेमिट डेट रहेगी एंड आपका अमाउंट रहेगा।
उसके अलावा बात करें यहाँ पे रेमिट नेम रहेगा, ट्रांसफर ब्रांच रहेगी, इस ब्रांच में आपने ट्रांसफर किया है, ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर आपको वहाँ पे मिलेगा जब भी आप ऑनलाइन उसको पेमेंट को करोगे, तो वो सारी आपको चीज़ें फिलअप कर लेनी है। सेव एज आपको कंटिन्यू कर देना है। इस फॉर्म को मैंने आगे अप्लाई नहीं करना है क्योंकि मैं फॉर्म फिलअप नहीं करने लगा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ तक आपको सारा प्रोसीजर बता दिया है। आपका यहाँ पे जो है वो फॉर्म फिलअप हो जाएगा। उसके अलावा बाद में बात करें तो यहाँ पर जो है वो आपका क्वालिफिकेशन का आगे मांगेगा तो क्वालिफिकेशन आपको फिलअप कर देनी है। सिग्नेचर्स का मांगेगा तो सिग्नेचर आपको अपलोड कर देने हैं। जितना पॉसिबल था मैंने सारा फॉर्म आपको बता दिया है। बाकी का आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो जो कैंडिडेट हैं वो एलिजिबल हैं, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी कैंडिडेट जो थे वो यहाँ पे कमेंट कर रहे थे सर फॉर्म अप्लाई करने का बता दीजिए, तो यहाँ पे मैंने मेन मेन चीज़ें आपको कवर कर दी हैं। यहाँ से आई होप आपका सारा डाउट जो वो क्लियर हो गया होगा, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम्स आती हैं तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, मैं, मैं आपकी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोशिश जरूर करूंगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको इस चैनल पर प्रोवाइड की जाती हैं ऑफिशियल नोटिस के साथ में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.